Hello friends, welcome to my channel Divya's cooking kitchen. सर्दियों में सभी का फेवरेट होता है gajar ka halwa और ये अगर गर्मा गर्म खाने को मिल जाए तो बस कहने ही क्या है। इसे हम बनाएंगे बिल्कुल हलवाई स्टाइल में और सच मानिए ये बहुत टेस्टी बनेगा। तो वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। यहाँ पे स्टेप बाय स्टेप मैंने बताया है कि आप बिल्कुल हलवाई स्टाइल में गाजर का हलवा किस तरीके से बना सकते हैं और ये बहुत ही यमी सा हलवा बनता है। तो चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं। तो उसके लिए ली है मैंने यहाँ पे दो किलो गाजर। देखिए यहाँ पे मैंने लाल लाल गाजरें ली हैं, थोड़ी सी बड़ी गाजर लेनी है हमें हलवे के लिए और इन्हें हम अच्छे से वॉश कर लेंगे, छील लेंगे और जो इनके पीछे की जड़ होती है और आगे से इन्हें काट देंगे। उसके बाद आप इन्हें अच्छे से धो लीजिए कि इसमें कोई भी किसी तरह की कोई गंदगी ना रहे। तो उस अब हम ले लेंगे यहाँ पे ये कद्दूकस। इसमें आप चाहें तो किसी भी साइड से, मोटी साइड से या बारीक साइड से इनको घिस सकते हैं। तो ये देखिए मैंने यहाँ पे ये गाजर घिस ली है। तो इसी तरह से मैं यहाँ पे सारी गाजर घिस के रख लूँगी। ये देखिए यहाँ पे हमने सारी गाजर घिस के रख ली है। तो अब हम ले लेंगे एक कढ़ाई। यहाँ पे मैंने एक भारी तले की कढ़ाई ली है और इसमें डाल देंगे हम दो टेबलस्पून देसी घी। घी में अब ये डाल देंगे हम घिसी हुई गाजर और गाजर को हम इस घी में थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे थोड़ी देर के लिए, जिससे कि इसका टेस्ट जो है गाजर का हलवे का बहुत ही बढ़ जाता है। तो आप पहले घी में थोड़ा सा गाजर को भून लें। अब ये देखिए गाजरों को हम अच्छे से भूनना शुरू कर देते हैं। इस तरीके से भून लीजिए और ये देखिए थोड़ी सी ही देर में ये गाजर थोड़ी सी सॉफ्ट हो गई हैं। तो मैं इसमें डाल दूँगी एक लीटर फुल क्रीम दूध। यहाँ पे मैंने फुल क्रीम दूध का इस्तेमाल किया है, तो इससे हमारा हलवा बहुत ही टेस्टी बनेगा। तो बस आप इसको आप मिला दीजिए यहाँ पे और आप मीडियम टू हाई फ्लेम पर इसे पकाइएगा और बीच-बीच में चलाते रहिएगा। यहाँ पे इन गाजरों को अब हमें तब तक पकाना है जब तक कि ये जो दूध है पक के आधा नहीं हो जाता। इस तरह से आप इसे चलाते हुए यहाँ पर पकाते रहिए। ये देखिए इस तरीके से। और ये देखिए अब ये जो दूध है ये काफ़ी हद तक पक चुका है। तो अब इसमें हम डाल देंगे यहाँ पर 500 ग्राम चीनी। यहाँ पे मैंने 500 ग्राम चीनी का इस्तेमाल किया है। आप चाहें तो थोड़ा सा चीनी की क्वांटिटी कम भी कर सकते हैं अगर आपको थोड़ा मीठा कम पसंद है। तो बस इस तरीके से आप इसे मिला दीजिए यहाँ पर और अच्छे से मिक्स करिएगा, क्योंकि चीनी जो है वो भी पानी छोड़ेगी अभी।
तो ये थोड़ा सा फिर दोबारा से रनी कंसिस्टेंसी में आ जाएगा तो आप इसे इस तरह से चलाते हुए पकाते रहिए। आप चाहें तो गैस का फ्लेम मीडियम भी कर सकते हैं और बस ध्यान रहे कि आप इसे बीच-बीच में चलाते रहें जिससे कि ये नीचे तले में जले नहीं। और ये देखिए ये काफ़ी हद तक पक चुका है, लेकिन अभी आप देख रहे होंगे कि इसमें आपको इस तरह से ये बबल्स नज़र आ रहे हैं। तो ये अभी हमें यानी कि अभी और पकाना है। कई बार क्या होता है कि जो हलवा हमारा पनीला सा लगता है, थोड़ा कच्चापन लगता है हलवे में, तो वो इसीलिए लगता है कि ये जो चीनी का पानी होता है ना, ये ढंग से अभी सूख नहीं पाता, रह जाता है बीच में। तो ये देखिए अब जो ये हलवा है हमारा काफ़ी हद तक पक चुका है। तो मैं इसमें डाल दूँगी थोड़े से कटे हुए काजू और थोड़े से डाल दूँगी यहाँ पे बादाम। काजू और बादाम आप अपनी मर्ज़ी से इसमें डाल सकते हैं जितने आपको पसंद हो। बस अब यहाँ पे इसे हम मिला लेते हैं, मिक्स कर लेंगे इसे। बस गैस का फ्लेम आप लो कर दीजिए और अब इस समय इसको हलवे को हमें छोड़ना नहीं है। और थोड़े से डाल देंगे इसमें पिस्ता, ये पूरी तरह से ऑप्शनल है। तो बस इस तरीके से मिलाते रहिए और चलाते रहिए इसको। और अब हम इसमें डाल देंगे यहाँ पर दो टेबलस्पून देसी घी। यहाँ पे इस समय आप अगर आप इस स्टेज पे देसी घी डालेंगे तो बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है, बिल्कुल हलवाई स्टाइल में। और यहाँ पे डेढ़ सौ ग्राम के करीब मैंने खोया डाल दिया है ग्रेट करके। अब इसे मिक्स कर देंगे हम यहाँ पर, अच्छे से मिला दीजिए। और अब लास्ट में हम डाल देंगे थोड़ा सा इलायची पाउडर। इलायची पाउडर डालने से जो हलवे का टेस्ट होता है वो काफ़ी हद तक बढ़ जाता है। तो बस अब ये देखिए हमारा हलवा जो है पूरी तरह से बनके तैयार है। ये देखिए इस तरह से बहुत ही जूसी सा रसीला सा हमारा हलवा बनके तैयार हुआ है। इसे निकाल लेते हैं हम एक सर्विंग बाउल में। सच मानिए ये बहुत ही टेस्टी हलवा बना है। आपके घर में कोई गेस्ट आने वाले हों या कोई ओकेज़न हो तो आप इस हलवे को बनाइए, सब आपके फ़ैन हो जाएंगे इस हलवे को खाकर। यकीन मानिए बिल्कुल हलवाई स्टाइल में हमने ये हलवा बना के तैयार किया है। और देखिए कितना बेहतरीन लग रहा है, जितना सुंदर ये देखने में है, खाने में उससे कहीं ज़्यादा टेस्टी बना है। और अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं अगली नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।